इस question में हमें दे रखा है कि दो device है यह figure में हमें दे रखा है वो रोटेट करता है जो frame है उसका है negligible mass is compared to the four mass है जिसका mass m हमें हमें दे रखा है इनिशल ही हमें दे रखा है कि वो है उमेगा नॉट और हमें बता रखा है कि ड्यू टो इन इंटर्नल मेकनिजम मतलब इंटर्नल कोई सिस्टम से जो स्पोक्स है फ्रेम के लेंदन करते है जो रेडिया ही मासर का वो तूए हो जाता है तो इसमें पूचे कि what will be the new angular velocity of the system सो इसमें हमें दे रखा है कि जो चेंज आ रहा है वो इंटर्नल मेकनिजम से आ रहा है तो जो system है उस पे external torque नहीं लगजिए यानि system पे नो एक्स्टर्नल टॉर्क तो इनिशल अंगल मेंटम है मारा 4ma2 4ma2 इंटो ओमेगा नोट और फाइनल अंगल मेंटम फ है वो है 4 इंटो m अब यह distance रहती है इस case में 2a स्कूर्ड इंटो ओमेगा एफ तो इसमें कंजर्विशन अंगल मेंटम लगाते हैं coam applicable रहेगा बहस्चा बता सकते हैं कि हम लोग जो इनिशल अंगल मेंटम होगा इकुल टू फाइनल अंगल मेंटम होगा तो यह जाएगा 4ma2 4ma2 इसलिए क्यूंकि 4ma2 इंटो इंटो ओम टो जो अमेगा एफ आता है वो आता है इस इकल टो ओमेगा नौट बाइफ ऑच सो यह हमारा ओंगल व्लॉस्टि रहेगी फाइनल अंगल व्लॉस्टि जब इसको हम लोग और टू ए की तरह टूए एक्सक्ट करतेंगे बाहर की तरफ इस केस में झाल झाल